अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप देख रहे हो Easy cooking corner और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही jabardasti tips लेके आई हूँ जिसमें आपके पैसों की भी बचत होगी, आपके टाइम की भी बचत होगी। कुकिंग में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आप फटाफट कुकिंग कर लोगे। बहुत ही अच्छे organiser आप लोगों को बनाना बताऊँगी, आप अपने किचन को भी ऑर्गेनाइज़ कर लोगे और बहुत ही अच्छी क्लीनिंग की tips भी होंगी जिससे आपका किचन हो जाएगा चकाचक। चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो चीज़ मैं आप लोगों को बनाना बताऊँगी वो आपके बहुत ही काम आने वाली है। हमने क्या करना है, एक बोतल लेके उसे आगे से इतना हमने काट लेना है। फिर इसके अंदर आपने दो सुराख करने हैं, एक सुराख से भी काम चल जाता है, आप ऐसे एक सुराख कर लें। ये देखें सुराख हो चुका है। अब हमने एक धागा लेना है और बर्तन हम जिसके साथ मांजते हैं ना वो कूची ले लेनी है। आपकी कूची भी ऐसे अगर ख़राब हो जाती है तो इसके साथ आपके हाथ भी ख़राब होते होंगे। मेरी इस टिप के साथ आपके हाथ भी बहुत प्यारे प्यारे से रहेंगे और आपकी कूची भी बिल्कुल सेफ रहेगी। ऐसे हमने धागा लेके इसे डबल कर लेना है। तो इसकी एक साइड जो बंद है ना, इसे हमने ऐसे खोलनी है, दूसरी साइड से ऐसे पकड़ के हम इसे खींच के निकाल लेंगे तो ये टाइटली बंद हो जाएगा। अगर आपकी नई कुची है तो आप उसके सेंटर से निकाल लो। अब ऐसे हमने ऊपर को निकाल के इसका एक धागा हमने कैप के अंदर से निकाल लेना है एक साइड से। ऐसा करने से ये बहुत टाइट हो जाएगी और बिल्कुल भी हिलेगी नहीं जब आप बर्तनों को मांजोगे। अगर आपने ऊपर दो सुराख किए हैं तो आप एक धागा एक सुराख से एक एक से निकाल के ऊपर बांध लो। एक सुराख के साथ भी काम चल जाता है। ऐसे हम एक साइड से ऐसे कस के इसे बंद कर देंगे धागा निकाल के, और दूसरा धागा हमने ऊपर से पकड़ के इसे खींच लेना है, टाइटली हमने इसे बांध लेना है। अब आपकी कूची बिल्कुल भी हिलेगी नहीं, जब भी आप बर्तन मांजोगे बहुत आसानी से आपके बर्तन मांज हो जाएंगे। और ये ऊपर से हम धागे को लटकाने के लिए यूज़ करेंगे। देखें ऐसे आप पकड़ें और ऐसे अपने बर्तन इजीली आप इसके साथ धो सकते हो। आपके हाथ भी ख़राब नहीं होंगे और आप काम भी बहुत आसानी से कर लोगे। जब आप अपना काम कर लो तो आप इसे ऐसे टैप के साथ लटका दो या कोई हुक वगैरह है आपके सिंक के पास तो उसके साथ लटका दीजिए। इसके अंदर से सारा पानी निकल जाएगा और इसके अंदर बू वगैरह भी नहीं बनेगी। नेक्स्ट टिप जो हमारी है वो दूध के ऊपर ज़्यादा मोटी मलाई हमने कैसे लानी है। हमने क्या करना है, जब दूध को एक उबाल आ जाए तो आपने आंच को कर देना है हल्का दम वाली आंच करके, तो इसे चार से पाँच मिनट पड़ा रहने देना है हल्की आंच के ऊपर। तो आप देखिएगा आपके दूध के ऊपर इतनी मोटी मलाई की तह आएगी। ये देखिए आपको पता चल रहा होगा अभी दो मिनट हुए हैं इसे पकते हुए तो ऊपर कितनी मोटी तह लग रही है मलाई की। जब चार पाँच मिनट ये पकेगा तो काफ़ी मोटी तह हो जाएगी। जब इसे ठंडा करने के बाद हम फ्रिज में रख के ज़्यादा ठंडा करेंगे तो आप देखिएगा इसके ऊपर कितनी मोटी तह आती है मलाई की। फिर आप उस मलाई के साथ घर में ही मक्खन बना के खा सकते हो। मक्खन बनाइए, देसी घी बनाइए, इजीली आप ऐसे मलाई कलेक्ट करके बना सकते हो, आपको बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट, जब आपका बहुत ज़्यादा दही बड़े खाने को दिल चाहता हो, आप बाज़ार से भी नहीं ला सकते और माश के बनाने लगो तो बहुत टाइम लगता है, तो आप इंस्टेंट दही बड़े बना के खाइए। आपने क्या करना है, बेसन लेके इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च डालनी है, एक से दो चुटकी आपने इसमें मीठा सोडा डालना है और थोड़ा सा नमक डाल के तो पानी डाल के आपने इसका बैटर तैयार कर लेना है। ऐसा स्मूथ सा बैटर होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए इतना थिक। तो बैटर तैयार करने के बाद आपने ऑयल को करना है गरम और इसे उसके अंदर डाल देना है। एक चम्मच के साथ डाल दीजिए या हाथ के साथ, एक एक चम्मच आप डालिए और ये फूल फूल के आपके बड़े बनेंगे। बहुत ही टेस्टी बड़े बनते हैं, बहुत ही फूले फूले से बनते हैं। तो आप ऐसे घर में बना के दही बड़े खा सकते हो, बाज़ार से ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बहुत ही जल्दी बनते हैं। तो आप ऐसे बना लीजिए। आप और मज़े की बात, इसे बना के सेव भी करके रख सकते हो। तो आपने इन्हें बनाना है, बनाने के बाद हल्की आंच पे इन्हें फ्राई कीजिएगा ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह पक जाएं। फिर आपने इनको ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या शॉपर वगैरह में डाल के अच्छी तरह इसे बांध के रख लीजिए। फ्रिज में भी रखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसे बाहर भी रख लोगे तो ये दो महीने तक ख़राब नहीं होंगे, बहुत ही अच्छे रहेंगे। अगर फ्रिज में रख लोगे तो फिर तो ये काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होंगे। तो आप ऐसे इसे बना के भी सेव करके रख सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इजीली आप इन्हें घर में बना सकते हो, बना के ख़ुद भी इंजॉय कीजिए और अपने घर वालों को भी बना के दीजिए। नेक्स्ट मेरी टिप, अगर आपने घंटों का काम मिनटों में करना हो तो आप छोटी छोटी चीज़ें पहले से तैयार करके रख लीजिए, जैसे कि लहसुन। लहसुन छीलना बहुत मुश्किल काम है, मैंने इसकी टिप भी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। बहुत ही जल्दी लहसुन छिल जाता है, तो आप मेरे चैनल पर जाके विज़िट करके वीडियो देख सकते हो। आप लहसुन छील के तो इसका पेस्ट बना के तो इसे स्टोर करके रख सकते हो, फ्रीज़ करके। लहसुन का पेस्ट भी मैंने आप लोगों के साथ दो तरह का शेयर किया है। एक तो ये पानी डाल के आप बना लीजिए और इसे आइस क्यूबर में डाल के तो आप फ्रीज़ कर लीजिए, जब ये जम जाए तो इसे किसी भी चीज़ में डाल के रख लीजिए। दूसरा, आप इसमें ऑयल और थोड़ा सा नमक डाल के इसे पेस्ट बना के नीचे भी रख लोगे तो वो ख़राब नहीं होगा, आपका दस पंद्रह दिन इजीली गुजर जाएंगे इसके साथ। तो आप उसे बना के सेव करके रख लीजिए, जब आपने कुकिंग करनी हो तो झटपट इसे डाल के अपनी कुकिंग कर सकते हो। नेक्स्ट मेरी टिप सलाद से रिलेटेड है। गर्मियों में सलाद बहुत ज़्यादा खाया जाता है, तो उसमें जब हमने प्याज डालना हो तो मोटा प्याज बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो आप इस तरीके से प्याज को काटिए पीलर के साथ। पीलर सिर्फ चीज़ों को पील ऑफ करने के लिए नहीं यूज़ किया जाता, चीज़ों को काटने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे आप प्याज काटिए, बहुत ही बारीक आपका प्याज कटेगा। बारीक प्याज सैलड में बहुत अच्छा लगता है, तो आप ऐसे काट के सैलड बना के खा सकते हो, बहुत बारीक कटेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस टिप को और प्याज को काट के सैलड बना के खाइए। गर्मियों में तो वैसे भी सैलड बहुत खाया जाता है। नेक्स्ट टिप भी मेरी घंटों के काम को मिनटों में करने के लिए है। सब्ज़ मिर्चें वगैरह जो होती हैं, जैसे आपने लहसुन का पेस्ट बना के रखा था, ऐसे ही आप सब्ज़ मिर्च जो होती है उसकी डंडियाँ पीछे से तोड़ के तो इसे चॉपर में डाल के चॉप कर लीजिए और ढेर सारी मिर्चों को आपने चॉप करके तो फिर उसे रख लेना है फ्रीज़ करके। ऐसे मैं आप लोगों को बताती हूँ, अगर आपके हाथों को मिर्चें चुभती हों तो आपने हल्का सा ऑयल लगा लेना है। लगाने के बाद फिर आप इसकी डंडियाँ तोड़िए, तोड़ के तो आपने ऐसे चॉपर में डाल के इसे चॉप कर लेना है। फिर किसी भी बर्तन में आपने इसको डाल लेना है, डाल के तो आपने इसे फ्रीज़र में रख के फ्रीज़ कर लेना है। जब ये जम जाएगी तो फिर आपने जितनी ज़रूरत हो निकालनी है। निकालनी कैसे है, आपने एक जगह पे भी सारी मिर्चें रखी हैं ना, आपने ऐसे उठाना है, उठा के आप इसे छुरी के साथ काट लीजिए, बहुत ही इजीली ये कट जाती है। ये देखें, ऐसे आपने इसे पकड़ के छुरी के साथ काट लेना है। जब ये मेल्ट होगी तो ब्लैक बिल्कुल भी नहीं होगी और फ्रीज़र में भी पड़े पड़े ये ब्लैक नहीं होगी, ग्रीन की ग्रीन रहेगी। ये देखिए मैं आपके सामने इसे काट रही हूँ, कितनी आराम से ये कट रही है। तो मैं आप लोगों को ये मेल्ट करके भी दिखाती हूँ, बिल्कुल भी ब्लैक नहीं होगी। ये देखिए बिल्कुल भी ब्लैक नहीं हुई, ग्रीन की ग्रीन है, जैसे फ्रेश हमने चॉप की हो ऐसे ही है। तो आप ऐसे इजीली इसे स्टोर करके रख सकते हो और जब ज़रूरत पड़े इसे निकाल के यूज़ कीजिए, झटपट आपका काम हो जाएगा। नेक्स्ट टिप हमारी, अगर हमारे पास कोई भी नॉन स्टिक पैन नहीं है और हमने अंडा फ्राई करना है तो आपने तवे को नॉन स्टिक बना लेना है। कैसे बनाना है, आपने क्या करना है, तवे के ऊपर ऑयल डाल के उसके ऊपर हल्का सा नमक छिड़क लेना है। फिर आप अंडा वगैरह फ्राई करोगे बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपकेगा और बहुत ही अच्छा आपका अंडा फ्राई होगा। ये देखिए मैंने घी डाल दिया और एक चुटकी इसमें नमक की छिड़क दी है और ये देखिए अंडा ख़ुद से ही ऊपर उठ जाएगा, बिल्कुल भी साथ नहीं चिपकेगा। इसी तवे के ऊपर मैं पराठे वगैरह बनाती हूँ, देख लीजिए फिर भी अंडा बहुत इजीली ऊपर उठ गया है, फ्राई हो गया है, बिल्कुल भी नहीं चिपका। नेक्स्ट आजकल जो गोभी आ रही है वो बहुत ही ज़्यादा सुंडियों वाली आ रही है, तो आप देख के गोभी लीजिएगा, फिर भी डाउट होता ही है कि इसमें कहीं सुंडी वगैरह ना हो। तो आपने क्या करना है, इसके मोटे मोटे फूल ऐसे अलग कर लेने हैं। अलग करने के बाद फिर आपने इसके अंदर पानी डालना है, काफ़ी सारा आपने पानी डाल लेना है। ये देखिए इसके फूल मैंने अलग कर लिए हैं। अब इसके अंदर ऐसे खूब सारा पानी डाल लेंगे। पानी डालने के बाद इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी का डाल देना है और आधा चम्मच ही नमक का डाल देना है। फिर इसको मिक्स करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अगर इसमें कोई सुंडी वगैरह हुई तो वो पानी के ऊपर आ जाएगी, अंदर से निकल जाएगी। तो फिर आप इसे अच्छी तरह वॉश करके अपनी गोभी को काट के तो पका सकते हो। फिर इसमें कोई भी सुंडी वगैरह नहीं रहेगी। तो जब भी गोभी लो तो पहले तो आप देख के लो कि इसमें सुंडी वगैरह ना हो, तो फिर भी आप उसे ऐसे एक दफ़ा ज़रूर धो लीजिए अगर कोई सुंडी होगी। जितना मर्ज़ी देख के लो, सुंडी वगैरह निकल आती ही है। तो आप ऐसे धो के इसे यूज़ कीजिएगा तो फिर आपको बेफ़िक्र हो के इसे यूज़ कीजिएगा, आपको टेंशन नहीं रहेगी कि इसमें कोई सुंडी वगैरह होगी।
नेक्स्ट टिप, अगर गर्मियों में आपने आटा ज़्यादा गूंद लिया है तो आटा अक्सर ऊपर से ब्लैक हो जाता है और गर्मियों को ख़मीरा भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो आपने क्या करना है, उसके ऊपर हल्का सा ऑयल का हाथ ऐसे लगा देना है। फिर आप इसे कवर करके रखिएगा। आप दो दिन भी इसे रखोगे ना तो ये ऊपर से ब्लैक नहीं होगा, ना तो ये ऊपर से ब्लैक होगा और ना ही ख़मीरा होगा। बैक्टीरिया वगैरह जो है वो आटे के अंदर जब घुसते हैं तो इसे ख़राब करते हैं। जब इसके ऊपर चकनाई की लेयर लग जाएगी तो बैक्टीरिया अंदर नहीं जाने पाएंगे और आटा हमारा ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट बहुत ही अच्छा organiser बनाना आपको बताऊंगी। ये जो जूतों के डिब्बे वगैरह होते हैं हम इन्हें फेंक देते हैं, तो इसके साथ आप बहुत अच्छा organiser बना सकते हो। ये डब्बा हालांकि टूटा हुआ था तो फिर भी इसके साथ हम organiser बना रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त organiser बनेगा। ऐसे हमने इसका ऊपर वाला हिस्सा जो है वो अलग कर लिया है। ये छोटे बच्चों वाले जो डिब्बे होते हैं वो उसका अक्सर ऊपर को जुड़ा हुआ ही होता है, तो ये मैंने ऊपर से उतार दिया है और इसे आगे से भी मैंने कट कर दिया है। अब ये जो ऊपर वाला था ना उसका ये इतनी मैंने एक इंच की लाइन जो है, एक इंच वाली पट्टी उतार ली है। अब ऐसे आप टेप के साथ या ग्लू गन के साथ इसे साथ चिपका दीजिए। ये देखें, ऐसे मैंने दो पीस कट कर लिए हैं टेप के और ये मैंने दोनों साइडों पे लगा दिए हैं। अब ये ऐसे आगे लगा देंगे, ये लीजिए ऐसे। तो ये देखें बहुत ही अच्छा हमारा organiser बन चुका है। अब आप इसे अपने चूल्हे के पास लगा के तो इसके अंदर माचिस वगैरह और छोटी मोटी मसाले की डिब्बियाँ रख सकते हो। तो आपने इसे पीछे लगा के डबल साइड टेप जो होती है वो आपने ऐसे लगा लेनी है। लगा के तो आप अपने चूल्हे के पास इसे दीवार पे लगा लीजिए और इसमें अपनी चीज़ें रखिए। काफ़ी चीज़ें मसाले वगैरह आपके चूल्हे के पास आ जाएंगे और जब आप cooking करोगे तो आप उधर से ही उठा के उसे यूज़ कर सकते हो। काफ़ी मसाले ऐसे होते हैं जो हम मसाले वाले और नमक मिर्च वाला जो डिब्बा लेते हैं उसके अंदर आते भी नहीं हैं, उसके अंदर भी पाँच छः चीज़ें होती हैं तो लेकिन फिर भी छोटी मोटी चीज़ें जो रह जाती हैं तो आप ऐसे organiser बना के तो छोटी डिब्बियों में डाल के वो इधर ऐसे रख सकते हो और ज़रूरत के मुताबिक आप निकाल के यूज़ कीजिए, झटपट आपका काम हो जाएगा, आपके पास ही चीज़ मौजूद होगी। नेक्स्ट जो मेरी टिप है वो प्लास्टिक की बोतल के साथ हम बहुत ही ज़बरदस्ती चीज़ बनाएंगे। इसका ऐसे बैक जो है नीचे वाला जो पेंदा इसका होता है वो ऐसे हमने यहाँ से कट कर लेना है निशान से। ये देखिए बहुत ही ये ज़बरदस्त organiser बन के तैयार होता है। इसे ऐसे काटने के बाद ये दो सुराख हमने ऐसे कर लेने हैं कील के साथ आमने सामने। ये दो सुराख हमने कर लिए हैं। अब ऐसे कोई भी डोरी या तार लेके उसे ऐसे हम बांध लेंगे। ये देखिए ये एक ऐसे टोकरी की तरह बन जाएगा।
ये देखिए कितनी अच्छी टोकरी बन चुकी है। अब इसके अंदर भी हमने सुराख कर लेने हैं। ये जो इसके नीचे को हिस्से होते हैं ना बोतल के, इसके अंदर हमने ऐसे सुराख कर लेने हैं। आप इस टोकरी को प्लांटेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हो। आप इसके अंदर छोटे छोटे प्लांट भी लगा सकते हो। बूटियाँ वगैरह जो होती हैं ना, फूलों वाली दोपहरी बूटी, वो भी आप इसके अंदर लगा सकते हो और आर्टिफिशियल फ्लावर भी लेके ऐसे इसके अंदर रख सकते हो और ये टोकरियाँ बना के अपने घर में ऐसे लटका सकते हो डेकोरेशन पीस के तौर पर। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर सुराख कर लिए हैं और ये बहुत ही प्यारी सी टोकरी हमारी बन के तैयार हो गई है। इसका यूज़ हमने कहाँ करना है, आप इसे ऐसे अपने नल के साथ लटका लीजिए और काम करने के बाद आपने अपना जो भी बर्तन धोने वाला स्पंज होता है और ये जो जाली होती है, इसको आपने यूज़ करने के बाद इसके अंदर रख लेना है और इसके अंदर जो पानी वगैरह होगा वो सिंक के अंदर गिरेगा, इधर उधर नहीं गिरेगा और जो भी उसके अंदर पानी होगा वो निकल जाएगा। फिर आपकी जो स्पंज है उसके अंदर से और ये जो जाली वगैरह है इसके अंदर से बू वगैरह भी नहीं आएगी और ये सफाई भी बहुत ही अच्छी करेंगे। ये बहुत ही अच्छा तरीका है ऐसे स्पंज और अपनी जाली को साफ़ रखने का। तो आप ऐसे इसे रख सकते हो। नेक्स्ट जब हमारे घर में टूथपेस्ट वगैरह हम जो भी यूज़ करते हैं अपने घर में वो ख़त्म हो जाती है तो आपने ऐसे उसे पीछे से काट लेना है और ऐसे फिर उसे खोल लेना है अच्छी तरह आपने। ये देखिए ऐसे, ये देखें मैंने इसे खोला तो इसके अंदर कितनी सारी टूथपेस्ट अभी लगी हुई है। हालांकि मैंने इसके अंदर से बहुत ही अच्छे तरीके से निकाली है, फिर भी काफ़ी रह गई है। अब इसे हमने पानी लेके किसी भी कटोरी में या किसी भी बाउल में उसके अंदर इसे हमने धो लेना है अच्छी तरह। ये देखिए ऐसे आपने मल के सारी टूथपेस्ट इसके अंदर से उतार के पानी में मिक्स कर लेनी है। ये देखिए पानी के अंदर कितनी सारी टूथपेस्ट आ गई है, दूधिया हो गया है सारे का सारा पानी। तो ये लीजिए सारी टूथपेस्ट हमने पानी के अंदर कर ली है और देखिए पानी के ऊपर कितनी झाग भी आ गई है। अब इस पानी के अंदर हम डालेंगे एक चुटकी मीठा सोडा और इसे कर लेंगे मिक्स। अब ये जो हमारे पास ज़बरदस्ती चीज़ बनी है ये हम यूज़ करेंगे क्लींजिंग के लिए। इसके साथ आप अपने सिंक को साफ़ कीजिए, अपनी टाइलें वगैरह भी आप किचन की साफ़ कर सकते हो, बहुत ही घी वगैरह लग जाता है किचन में। और आपने चूल्हे के पीछे वाली टाइलें और सिंक के पीछे वाली टाइलें, ये सारी चीज़ें आप इसके साथ साफ़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छी साफ़ होती हैं। ये देखिए सिंक मैंने इसके साथ साफ़ कर लिया है तो कितना ज़बरदस्त सिंक साफ़ हुआ है। और ये देखिएगा अब मैं आप लोगों को टाइलें भी साफ़ करके दिखाऊंगी। अक्सर दीवार के साथ जो हिस्से होते हैं ना वहाँ पे अच्छी तरह कपड़ा वगैरह लगता नहीं है तो वो साफ़ नहीं होते, मैल वहाँ पे जम जाती है। तो आपने ऐसे थोड़ा सा इसे डालना है, डालने के बाद आप ऐसे कपड़ा कपड़े के साथ रगड़ दीजिए या आप ब्रश लेके थोड़ा सा ऐसे कीजिएगा। लगाते ही आप देखिएगा सारी की सारी मैल कुचैल जो है ना वो कैसे बाहर निकलती है, कैसे इधर से साफ़ होती है। तो ऐसे ही आप, मैं आपको थोड़ी सी दीवार भी साफ़ इसके साथ करके दिखा देती हूँ। तो ये देखें आपके सामने ही कितनी ज़्यादा यहाँ पे दीवार के साथ मैल लगी हुई थी। तो देखिए माशाल्लाह कितनी शाइन कर रही है हमारी ये टाइलें, बहुत ही ज़बरदस्त साफ़ हुई हैं। तो आप ऐसे इसके साथ अपने घर की भी सफाई कर सकते हो, घर की टाइलों की, पत्थर की सफाई कर सकते हो। ये देखें जितना हिस्सा मैंने साफ़ किया है वो माशाल्लाह कितना शाइन कर रहा है, बाकी जो अभी साफ़ नहीं किया वो अभी कितना गंदा है। तो आप इजीली ऐसे अपने घर की सफाई इस क्लीनर के साथ कर सकते हो, आपको अलग अलग क्लीनर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ईज़िली आप सारी चीज़ों की सफाई इसके साथ कर सकते हो। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन टिप्स को। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें और साथ में लगे बेल के बटन को भी दबा दें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।